नमस्कार दोस्तों, Babita's Tips चैनल में आप सभी का स्वागत है। तो लाइक करने के साथ साथ शेयर भी करें और मेरे आगे के वीडियोस के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। गांधी जी ने कहा था कि पृथ्वी हर आदमी की ज़रूरतों को पूरा करने के लिए पर्याप्त प्रदान करती है, लेकिन हर आदमी के लालच को पूरा करने के लिए नहीं। ऊर्जा संसाधन सीमित है। भारत में दुनिया की आबादी 16% है और दुनिया के ऊर्जा संसाधनों का लगभग 1% भाग पाया जाता है। हम ऊर्जा का उपयोग उसके उत्पादन करने से ज़्यादा तेजी से करते हैं। कोयला, तेल और प्राकृतिक गैस सबसे अधिक उपयोग में आने वाले हैं, जिसका वर्तमान स्वरूप हजारों सालों के बाद विकसित हुआ है। एक पुरानी भारतीय कहावत है जो इसका इस तरह वर्णन करती है, पृथ्वी, जल और वायु हमारे माता-पिता से प्राप्त हमारे लिए एक उपहार नहीं है, बल्कि हमारे बच्चों के लिए कर्ज है। इसलिए हमें ऊर्जा संरक्षण को एक आदत बनाने की जरूरत है। भारत में राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस लोगों को ऊर्जा के महत्व के साथ ही साथ बचत और ऊर्जा की बचत के माध्यम से संरक्षण के बारे में जागरूक करना है। ऊर्जा संरक्षण का सही अर्थ है ऊर्जा के अनावश्यक उपयोग को कम करके कम ऊर्जा का उपयोग कर ऊर्जा की बचत करना। कुशलता से ऊर्जा का उपयोग भविष्य में उपयोग के लिए इसे बचाने के लिए बहुत आवश्यक है। दैनिक उपयोग में आने वाली बहुत से उपकरणों का सही ढंग से इस्तेमाल करके हम सभी ऊर्जा संरक्षण में भागीदारी दे सकते हैं। तो दोस्तों, आज मैं आप सबके समक्ष ऊर्जा संरक्षण के कुछ उपाय के साथ आई हूँ। ये उपाय बहुत ही सरल और सहज ढंग से की जा सकती है। हम लोग अगर इसे रोजमर्रा के आदत में शामिल कर ले तो हम लोग बहुत ही आसान तरीके से ऊर्जा संरक्षण कर सकते हैं। जैसे सूर्य के प्रकाश के सही उपयोग हेतु जहाँ तक संभव हो खिड़कियां और दरवाजे खुले रखें। दिन के समय अधिक से अधिक सौर ऊर्जा का उपयोग करें। आवश्यकता न होने पर विद्युत उपकरणों जैसे बल्ब, पंखा के स्विचों को बंद रखें। साधारण बल्बों की जगह सीएफएल का उपयोग करें। इससे 75% तक विद्युत ऊर्जा की बचत होती है। ट्यूबलाइट और बल्ब आदि उपकरणों पर जमी धूल को नियमित रूप से साफ करें। आईएसआई मार्का वाले बिजली के उपकरणों का इस्तेमाल करें। खाना बनाने से पहले अनाज को भिगोए रखें या ढक कर खाना बनाएं। इससे ऊर्जा की बचत होती है। रेफ्रिजरेटर का दरवाज़ा बार-बार ना खोलें। ऑफिस आने जाने के लिए आप अलग-अलग कार की जगह कारपूल का इस्तेमाल करें या सरकारी वाहन के इस्तेमाल से ईंधन की बचत होगी। जल संरक्षण भी बेहतर ऊर्जा संरक्षण का नेतृत्व करता है। लोगों के द्वारा हर साल लगभग हजारों गैलन पानी बर्बाद किया जाता है, जिसकी विभिन्न संरक्षण के साधनों जैसे कम से कम प्रवाह वाले फव्वारों, बहुत कम फ्लश वाले शौचालय, नहाने तथा गाड़ी धोने के समय बाल्टी और मग का प्रयोग करके बचत किया जा सकता है। दोस्तों, ये छोटी मगर मोटी बातें हैं। उम्मीद है ये पंक्तियाँ और ये सुझाव आपको पसंद आई होगी। तो मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए take care and good bye.